Hello everyone, welcome back to our channel Dhriti and Mom's creation. आज का वीडियो में मैं दिखाऊंगी मैं chocolate cake kaise बनाती हूँ। perfect chocolate cake बनाने का ए टू जेड रेसिपी लेकर के आए हैं। तो आज मैं, मेरे पास एक पाउंड केक का ऑर्डर है, तो मैं ले ले रही हूँ two fifty M L chocolate premix. Chocolate premix लेने के बाद मैं लूँगी एक स्पून ऑयल और इसमें डालेंगे दो से तीन ड्रॉप तक चॉकलेट एसेंस। ये डालने के बाद ये सबको अच्छा से मिक्स कर लेंगे। पानी वन कप से थोड़ा कम लगेगा। तो इसको अच्छा से मिक्स करने के बाद मैं केक टिन रेडी कर रही हूँ। यहाँ पे नॉर्मल पेपर ली हूँ और इसमें ऑयल लगा ले रही हूँ। उसके बाद जो बैटर है वो इसमें डाल देंगे। बैटर डालने के बाद टैप कर लेंगे। फिर हम इसे पतीले में ही बनाती हूँ। तो अभी केक टिन इसमें रख दिए, फिर इसको ढक दिए और पहले से ये पतीले को प्री हीट कर लिए थे। और अभी देखिए 20 मिनट बाद हम चेक कर रहे हैं तो ऑलमोस्ट केक हो गया है, मतलब केक बेस रेडी हो गया है। अभी इसको वो रख देंगे ढक के और यहाँ पे अभी हम क्रीम को व्हिप कर, व्हिप क्रीम को बीट कर लेंगे। तो इसके लिए हम बीटर को रेडी कर रहे हैं। तो अभी इसको करने के बाद हम इसमें जैसे एक पाउंड केक के लिए वो टू फिफ्टी एम एल ही हम इसमें क्रीम लेंगे। व्हिप क्रीम मैं रिच का ले रही हूँ, तो ले कर के आप ट्रोपोलाइट ले सकते हैं, आपको जो अच्छा लगे वो ले सकते हैं। अभी ये क्रीम को हम बीट करेंगे। इतना याद रखना चाहिए कि जो, जो बॉल हम ले रहे हैं उसमें पानी नहीं होना चाहिए। बीट करने के बाद मैं इसमें मिला दे रही हूँ कॉफ़ी पाउडर, क्योंकि कॉफ़ी फ्लेवर का चाहिए तो। और इसके बाद फिर अच्छा से इसको बीट कर लूँगी। अभी मेरा क्रीम बीट हो गया है, तो इतना ही होना चाहिए। इसको मैं फ्रिज में रख दे रही हूँ और अभी केक टिन से केक निकाल दे रहे हैं और एक कागज़ निकाल देंगे। उसके बाद फिर ऊपर का पार्ट को थोड़ा सा कट कर देंगे, क्योंकि मैं ढक दी थी तो थोड़ा पानी से ये भींग जाता है तो वो अच्छा नहीं लगता है, तो इसीलिए ऊपर का पार्ट थोड़ा कट कर देंगे। ये कट करने के बाद हाथ से अच्छा से पकड़ पकड़ के उसको दो पार्ट में हम कट कर दिए। और इसके बाद हम इसमें देंगे क्रीम। मैं पानी का यूज़ नहीं कर रही हूँ क्योंकि केक, केक जो है बहुत ही सॉफ्ट है, तो पानी देने से बहुत चिपचिपा हो जाता है। और मैं शुगर पानी का यूज़ नहीं करती हूँ, बहुत मीठा हो जाता है। तो देखिए अभी हम क्रीम लगा दिए, चोको चिप्स दे दिए हैं और इसके बाद फिर से हम बेस लगा देंगे। फिर ऐसा करके रेडी कर देंगे दो को। और हम अभी जो पाइपिंग बैग है, उसमें हम क्रीम लेकर के ऐसा करके इसको फिलअप कर देते हैं। उसके बाद अगर स्क्रैपर से हम इसको स्क्रैप करते हैं तो बहुत सुंदर से जल्दी से ये और प्लेन हो जाता है और ज़्यादा मेहनत नहीं करना पड़ता। तो हम डायरेक्ट टर्न टेबल में ही करते हैं। तो देखिए ये ऑलमोस्ट हो गया है। अभी हम इसको शिफ्ट कर दे रहे हैं केक बेस में। इसको दोनों तरफ़ से पकड़ के धीरे से हम केक बेस में रख दे रहे हैं और फिर दोनों तरफ़ से जो नाइफ़ है वो सबको निकाल दे रहे हैं। और अभी हम बनाएँगे चॉकलेट का डेकोरेशन करेंगे। तो यहाँ पे टू एम का डार्क चॉकलेट ले लिए हैं और डार्क चॉकलेट और हम ले लेंगे मिल्क चॉकलेट। और ये दोनों को कट कर ले रहे हैं, मिल्क चॉकलेट और डार्क चॉकलेट को। और फिर से हम इसको डबल बॉयलर में इसको जैसा लिक्विड करना है वैसे ही करेंगे। यहाँ पे हम पानी गर्म बैठा दिया है और अभी हम इसको डबल बॉयलर में डाल दिए और इसको अच्छा से लिक्विड हो जाने देंगे। और आज हम डेकोरेशन के लिए चॉकलेट का जाली बनाएँगे। तो मेरे पास जो चॉकलेट शीट है वो नहीं है तो मैं क्या की हूँ, नॉर्मल एक प्लास्टिक को कट कर लिया है उसको आ, मतलब जो उसका बगल में ही मेरे मुझे लगाना है तो इसके लिए हम लंबा से कट कर लिए। अभी पाइपिंग बैग में हम चॉकलेट को भर ले रहे हैं, भर लिया है और उसके बाद इसको खाली ऐसा जैसा हम दिखा रहे हैं ऐसा करके हम इसमें डाल दे रहे हैं। और ये बनाना बहुत ही इजी है और इसको करके मैं कहीं फ्रिज में नहीं रखूँगी, इसको बाहर ही रख देंगे। बाहर में रखने से ही ये नॉर्मल रहेगा, नहीं तो ये टूट जाएगा। तो थोड़ा देरी बाद ये हो जाएगा, पंद्रह से बीस मिनट बाद। तो यहाँ पे हम केक निकाल दिए हैं और थोड़ा सा ऊपर में चॉकलेट गनाश डाल दे रहे हैं, फिर इसको स्प्रेड कर देंगे। और ये स्प्रेड करने के बाद जहाँ जहाँ थोड़ा बहुत कम था वहाँ पे हम स्पून से दे दिए हैं। और अभी हम जो पॉलीथीन है वो लगा दिया है, थोड़ा सा टूट गया है और धीरे धीरे इसको निकालना था तो मेरा हाथ लग गया और थोड़ा सा टूट गया। तो इसको अभी हम दूसरा तरफ़ से देखिए धीरे से खींचने से आराम से इजीली निकल जा रहा है। और बस ये रेडी हो गया है। अब इसमें हम देते रहे थोड़ा सा जो सीक्वेंस है वो सब दे दे रहे हैं सजाने के लिए। और इसमें ऊपर से गार्निश के लिए थोड़ा सा चॉकलेट लगा देंगे और लिख देंगे हैप्पी बर्थडे पापा। जो मेरा केक का ऑर्डर है उन्होंने लिखने बोला है कि हैप्पी बर्थडे पापा लिखना है। बस chocolate cake रेडी है। अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you.